बात करते हैं तुला राशी की जो तुला राशी की जातक है आज आपकी जो भी समस्या हैं बहुत दिन से चली आ रही है उसका समूल समधान होने की संभावना बन रही है आज आपका मन प्रफुलित रहेगा चोतरफा लाब से आपको काफी लाब होगा और चोतरफा लाब से म साफधुन्थ का यूग बन रहा है और अचानक कोई बड़ा कार greater होने से मन आपका प्रसंद रहेगा अचानक यातरा होसकती है तिर्थ यात्रा भी होने की संभाना बन रही है देशाठन तिर्थाठन होने की भी संभाना बन रही है यात्रा से धनलाब हो सकता इस तरह की संभाना दिख रही है आपको सौधानी के अबरतनी है भाउक्ता में बाग के कोई भी निड़े न ले उपाय क्या करना है चंद्रमा को आर्ख देना आपके लिए अच्छा रहेगा सुबंक है आठ सुबरंग है नीला और लक्मीटर है आठ हरे कृष्ण करपूर गौरं करुडावतारं संसार शारं भुजगेंद्र हारं नमस्कार मैं हूँ जोट्साचार डॉक्टर विंतर पार्थी आप देख रहे हैं भागी गुरु करकरम में आपका बहुत-बहुत स्वागत है आज हम आपसे बात करेंगे कि पंचांग की क्या इसती है पंचांग आज क्या कहता है सुर्योदय कब होगा, सुर्यास कब होगा, दिशाशूल कब है, राहुकाल कब है, सुमुहृत कब है कौन सा योग है, कौन सा तिथी है, कौन सा नचत्र है, कौन सा करण है चंद्रमा किस राजी पर रहेगा है सारी बात हम आपको विस्तार से बताएंगे आज का महामंतर क्या है इस महामंतर का जब कैसे करेंगे जब करने साब को क्या लाभ मिलेगा यह भी बताएंगे बारह राशियों की क्या इसती है आज की बारह राशियों का क्या प्रभाव पड़ेगा बारह राशियों पर एभी बताएंगे कौन भारती प्रसाश्चिक सेवा में जाएगा कौन सेना में जाएगा कौन बैग्यानिक बनेगा किसको पुलिस से वा में जाना है किसको भूमी भून से लाफ मिलेगा कौन बैपार के चेतर से धन अरजित करेगा कौन बिदेश जाएगा इस सारी बात हम आपको बताएंगे किस अंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी सौधानी के अबरतनी है उपाय क्या करना है गुरू के नुष्खे भी बताऊंगा आज जिनका जन्मदीन है उनके भी बारे में बताऊंगा दर्सकों के प्रस्णों का उत्तर भी दूँगा आप देखते रहेए भागी गुरू कारिकरम अब आईए हम सुरुवात करते हैं आज के पंचांग के आज का पंचांग है 8 जून 2024 दिन है सनिवार सुर्योदे हो चुका है प्राता 5 बच के 22 मिनट पर सुर्यास्त होगा सामको 7 बच के 17 मिनट पर आज चंद्रवा रहेगा मिथू राशी में आदरान छत्र है शुकल पक्ष है गंड योग है और आज का जो सुम महुरत है वो ग्यारा बच के 22 मिनट से लेकर के दो पहर बारा बच के 48 मिनट पर रहेगा राहु काल है सुब आठ बच के क्यों मिनट से लेकर के 10 बच के 35 मिनट तक रहेगा पूरो दिशा का दिशा सूल है आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि आज चंद्रवा है मिथू राशी में जब चंद्रवा मिथू राशी में हो तो ब्यक्ति अपने बल पर महान उन्ध करने वाला होता है और आज कर देन आपके लिए काफी अच्छा है जह सेयर ट्रेडिंग या फाइनेंस के मामलों में आपकी परिशानी है आज कर दिशा सूल में यात्रा करने से बच्चे हैं अगर है यात्रा परिहार तो एक दिन पूरु सुभन मूर्थ में प्रस्थान निकाल के तब यात्रा करें यात्रा आपका सुभत हो जाएगा अब आईए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की आज का महामंत्र है ओम संग सनस्च्रायनवा यह जो महामंत्र है सूरी पूत्र शनी का है शनी न्याय की आप सनी के इस महामंतर का जब करें निश्चत रूप से आपको बड़ी सफलता मेरी कि परिशानिया कम होगी उत्रों तरह का विकास होगा ता आप इस महामंतर का जब मियमित करें अच्छा रहेगा आपके लिए